बोलो श्री सतगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की। जो वस्त जिन मिसल की, सोई बनी ठौर तित, सेज्या संदुक सिंहासन, कहों केती कई जुगत, कहों केती कई जुगत, कई जुगते कई जिनसे, कई सामग्री सनंध, क्यों करूं वर्णन धाम को, ये झूठी देह मत मंद, ये झूठी देह मत मंद, कई जुगते कई जिनसे। अक्षरातीत धामधनी श्री राज्य के असीम अनुकंपा के द्वारा तारतम सागर दिव्यवाणी अंतर्गत परिक्रमा ग्रंथ के ऊपर हम चिंतन करते आ रहे हैं। तो परिक्रमा ग्रंथ में ये अड़तीसवां प्रकरण प्रारंभ हुआ, जिसके उन्नीस चौपाई तक के भाव को हम चर्चा किए। अभी के इस कक्षा सत्र में ये अड़तीसवां प्रकरण का बीस नंबर चौपाई से हम चर्चा प्रारंभ करने जा रहे हैं। तो यह प्रकरण में धाम वर्णन नाम से परमधाम की शोभा, वहाँ की वैभव, इसको चिंतन करा रहे हैं। तो जैसे रंगमहल के प्रथम भौम की शोभा, फिर उसके बाद दूसरी भौम में भूल भुलौनी, खड़ोकली और वहाँ की कई तरह के आनंदमय लीला, ये सब चिंतन कराते हुए वहाँ के मंदिरों के अंदर जहाँ जिस सामग्रियों की ज़रूरत हो अथवा जिस शोभा के द्वारा जहाँ सुंदर लगता हो, वहाँ वैसे ही शोभा सुंदरता हर तरह की जोगवाइयाँ सामग्रियाँ भरपूर है।
ये भाव ये 19 नंबर चौपाई में बताया। जैसे कि एक बार पुनः उसको देखे तो कहा, जो बस्त जिन मिसल की सोई बनी ठौर तीत, सेज्या संदूक सिंहासन कहो केती कई जुगत। तो परमधाम के इन मंदिरों में जहाँ जिस वस्तु की शोभा होता हो वहाँ पर वही वस्तु सजे हुए हैं। कहीं तो सेज्या है, कहीं संदूक है, कहीं सिंहासन है। उस जुक्ति को, उस शोभा को मैं कहाँ तक वर्णन करूं? तो ये कहा। अब यहीं से यही भाव को आगे चिंतन कराते हुए जो भी चौपाइयों के द्वारा प्राणनाथ जी बता रहे हैं उसको हम 20 नंबर चौपाई से प्रारंभ कर रहे हैं। तो 20 नंबर को देखें। कई जुगते कई जिनसे कई सामग्री सनंद, क्यों करूं वर्णन धाम को ये झूठी देह मत मंद। कई जुगते कई जिनसे, कई युक्ति पूर्वक कई प्रकार के सामग्रियां, जुगते मतलब युक्ति और जिनसे मतलब कई प्रकार के, तो क्या है, सामग्रियां हैं। आगे दूसरे चरण में सामग्री शब्द ही आया है। तो कई सामग्री सनंद, सनंद शब्द का अर्थ भी प्रकार है। तो कई प्रकार की कई सामग्रियां हैं। कहाँ? मंदिरों में। क्यों करो वर्णन धाम को? अब ये धाम का वर्णन अथवा धाम के अंदर ये कई तरह के सामग्रियां हैं, उसको मैं किस तरह से वर्णन करूं? ये झूठी देह मत मंद, इस झूठी देह के मंद मति के द्वारा, मत मतलब मति बुद्धि, तो मंद बुद्धि के द्वारा मैं किस तरह से वो अखंड परमधाम की ये शोभा सामग्रियों को वर्णन करूं। कई बेली एक दीवाल में, कई बेल फूल तीन पात, तीन पात पात कई नंग है, एक नंग रंग कह्यो न जात। परमधाम के इन दीवालों में देखिए, कई बेली एक दीवाल में, मंदिर के एक दीवाल में कई बेली नकसकारी वो चित्रकारियां हैं। कई बेल फूल तीन पात, उस दीवाल में कहीं तो बेली और कहीं तो फूल, कहीं तो पात के नकसकारी चित्रकारियां हैं। तीन पात पात कई नंग है, वो एक एक पात में देखिए उसमें कई नंग जड़े हुए हैं।
एक नंग रंग कह्यो न जात। वो कई नंगों में से एक नंग अथवा कई रंगों में से एक रंग को भी कह्यो न जात, कहा नहीं जा सकता है। तो फिर सर्व नंगों को किस तरह से कहा जाए, सर्व पातों को किस तरह से कहा जाए, फिर सर्व बेली वृक्षों की शोभा को किस तरह से शब्द में वर्णन किया जाए, जबकि एक नंग का भी वर्णन नहीं हो सकता है। पात पात को देख के हंसत बेल संग बेल, शयन करे पंखी पंखी सो, जानो दौड़ करसी अवकेल। देखिए तो कितनी आनंदमय लीला और अद्वैत प्रेम को यहाँ पर बता रहे हैं। पात पात को देख के, एक पात दूसरे पात को देख करके क्या करते हैं, हंसत हंसते हैं। और बेल संग बेल, एक बेल दूसरे बेल को देख करके, बेल मतलब बेली, एक बेली दूसरे बेली को देख करके हंसते हैं। इतना ही नहीं, आगे और कहते हैं शयन करे पंखी पंखी सो। देखिए तो परमधाम के एक पंखी दूसरे पंखी को आंख के शयन मतलब इशारा, संकेत करके, इशारा की भाषा बोलते हैं। तो पात पात को देख करके हंसते हैं, बेली बेली को देख करके हंसते हैं, और पंखी एक आपस में शयन करते हैं, उसी में आनंदित होते हैं। और फिर कहते हैं जानो दौड़ करसी अवकेल। तो पंखी ने शयन क्या किया, मुख से बोल करके नहीं कहा, इशारा के द्वारा, संकेत के द्वारा कहा। तो संकेत की भाषा समझ जाते हैं। और जैसे कि मानो एक पंखी ने दूसरे पंखी को ये संकेत किया इशारा के द्वारा, नयन के शयन के द्वारा, कि अब यहाँ से दौड़ते हुए आगे खेल करेंगे, तो दूसरे पंखी समझ जाते हैं। तो इसीलिए अब कहा जानो मानो कि दौड़ करसी अब केल, दौड़ करते हुए खेल करने के लिए, खेल करने के लिए तैयार हो गए, तो फिर दौड़ चलते हैं। तो देखिए एक आपस में कितने अद्वैत भाव है। और आगे क्या कहते हैं, फूला फूला कई पाखड़ी, तिन हर पाखड़ी कई नंग, नंग देख नंग हसत, फूल फूल के संग। फूल फूल कई पाखड़ी, फूल में कई पाखड़ियां हैं ना, एक फूल हो तो उसमें कितने सारे पाखड़ियां होते हैं, हर पाखड़ी मिलकर के फूल का एक सुंदरता होता है।
तो फूल में कई पाखड़ियां हैं, तीन हर पाखड़ी कई नंग, हर एक पाखड़ी में कई नंग है। नंग देखा नंग हंसता, वो फूल के पाखड़ी के नंग दूसरे नंग को देख करके हंसते हैं। अब नंग तो नंग को देख करके हंस रहा है, फिर फूल क्या करते हैं? फूल फूल के संग, फूल को देख करके फूल हंसते हैं। तो ये अद्वैत प्रेम है, ये परम धाम में ही संभव होता है। हाँ, अब प्रकृति में भी देखें तो प्रकृति के वस्तु पदार्थ में तो ये संभव होता है, परंतु मानव के अंदर ये ऐसी, अब कहना तो नहीं चाहिए परंतु यथार्थ बात है, मानव के अंदर ऐसी एक द्वेष भाव को पता नहीं कहाँ से डाल दिया। एक और दूसरे एक समान हो तो वहां पर सबसे ज्यादा दोष रहता है। वैसे तो ये परम धाम का प्रेम है, फिर भी अगर उदाहरण के रूप में समझना हो तो यहाँ देखिए ना, एक संगीतकार हो और दूसरा साहित्यकार हो, अच्छा ही रहता है संबंध। और संगीतकार में भी एक गिटार बजाने वाले हो और एक तबला बजाने वाले हो, तब भी ठीक ही रहता है, क्योंकि अलग-अलग कला है, दोनों मिल के अपनी कला को प्रस्तुत करते हैं। अब एक ही क्षेत्र वाले हैं, वो भी तबलिस्ट है, ये भी तबलिस्ट है, अथवा वो भी गायक है, ये भी गायक है, अब यहाँ पर बात बिगड़ेगी। कभी कभी कविता लिखने वाले होते हैं ना, और साहित्य में भी वो भी साहित्य, ये भी साहित्य। अब कोई परमात्मा ने ही कृपा करके ऐसे समझदारी किसी की बुद्धि के अंदर दिए हो तो ठीक है, भावना में रह सकते हैं। फिर भी जब अंदर से देखें तो ये कहीं मेरे से आगे न चला जाए, अथवा इनसे मेरा नाम ही रोशन ही होना चाहिए। तो एक प्रकार का एक द्वेष रहता है ना। ये तो ऊपर वाले की बात है, ऊपर मतलब थोड़ा ऊंचे लेवल में पहुंचे हुए बात है। वो बाल काटने वाले नाई होते हैं ना, वो भी नाई के साथ ही नाई की दुश्मनी रहता है। रिक्शा वाले के साथ में ही रिक्शा वाला दुश्मनी करता है। और एरोप्लेन चलाने वाले पायलट और रिक्शा वाले के बीच में क्या संबंध है, क्या दुश्मनी होना है। तो इस तरह से विचार करके देखिए। और साधना के क्षेत्र में तो ऐसा नहीं होना चाहिए, फिर भी कई बार यहाँ पर भी ऐसा होता है कि एक गहराई से साधना करता हो तो दूसरे उस तरह से साधना तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन तथाकथित साधक वो असली साधक को देख करके जलते हैं। फिर ये विचित्र संसार में यही द्वेष को दिखा करके, यही द्वैत को दिखा करके परम धाम का प्रेम समझाने के लिए धनी ने ये खेल दिखाया है।
तो ये संसार तो बना ही ऐसा ही है, प्राणनाथ जी ने भी कहा ऐसे ही बनी आए। यहाँ कई लोग कहते हैं कि सबको खुश रखना चाहिए, सबसे मिल के रहना चाहिए, अच्छी भावना है। सबको खुश रखने के लिए, सबको मिला के रखने के लिए यहाँ संसार में लगे रहेंगे तो आपका जीवन चला जाएगा, ये कदापि संभव नहीं है, ये हो ही नहीं सकता है। इसलिए जैसा है अपने अपने स्वभाव में लोग रहते हैं। मेरा स्वभाव और मेरा कर्तव्य, मेरा स्वधर्म क्या है, इसको देख करके आगे बढ़ना होगा। बाकी तो स्वयं भगवान का अवतार रामचंद्र जी आए, कोई भगवान में कुर्बान थे, समर्पित थे। अब उधर रावण फिर भगवान से ही द्वेष रखता था। भगवान श्री कृष्ण जी आए, अब कृष्ण प्रेम में रमने वाले ब्रजवासियों की कृष्ण भक्ति और कृष्ण प्रेम को देखिए। फिर वहीं पर उधर मथुरा वाले कंस जी का और उनके सहयोगी सैनिकों के स्थिति को देखिए। और बीतक के प्रसंग में ही हम देखते हैं सदगुरु महाराज जो अक्षरातीत नामधनी के आवेश स्वरूप, सदगुरु के ज़माने में जो अंकुरी आत्मा है सदगुरु को पहचान किया। अब जैसे गांगजी भाई के शब्द लालदास जी महाराज ने बीतक में जो जाहिर किया उस हिसाब से कहे तो पहले दिन इस्लाम में गांगजी भाई धरे कदम, सेवा करी श्री देवचंद्र जी की कदम सौंपे आत्म। ये तो एक उदाहरण के लिए कहा गया। ऐसे जितने भी संबंधी अंकुरी आत्मा है सदगुरु में कैसे कुर्बान थे। फिर बगल में वही धर्म के ही मार्ग में चलने वाले जो शरीयती लोग फिर सदगुरु से द्वेष भाव रखते थे, जलते थे। महामती प्राणनाथ जी जिसके लिए क्या कहा, श्री धनी जी को जोश आत्म दुल्हीन नूर हुकुम बुद्ध मूलवतन ये पांच मिल भई महामत। ऐसे अक्षरातीत स्वरूप धरती में पधारे। प्राणनाथ जी की जागरण यात्रा में देखिए ना बीतक में दो ही बात है। एक पक्ष है प्राणनाथ जी एक जगह में जाकर के जागनी करते हैं और पहचान कर लेते हैं कि प्राणनाथ जी हमारे धाम के धनी है, हमारी आत्मा के मालिक है, तो वहाँ से निकलने ही नहीं देते हैं। और दूसरा पक्ष है कि पहले से ही अपना वहाँ धर्म के नाम पर थोड़ा अपना व्यापार करके पेट का धंधा कर रहे होते हैं ना, वो लोग फिर अब ये नया साधु कहाँ से आया हमारा रोटी छीनने के लिए करके प्राणनाथ जी से ही द्वेष रखते हैं। दीप बंदरगाह के प्रसंग में देखिए, चुगलखोर लगा लगा करके उल्टी सीधी बातें की, ऐसे कई प्रसंग भी तक के अंदर आता है।
तो कहीं प्राणनाथ जी को हाथी घोड़ा के ऊपर सवार कराने वाले भी है, और कहीं ऐसा प्रसंग आया है रातों रात खाड़ी पार निकल गए। तो ये जीवन ही ऐसा ही चलता है संसार में। तो साधारण लोगों के, हम जैसे साधारण साधक की तो बात ही छोड़ दीजिए। जैसे कि मैंने कहा, स्वयं भगवान के अवतार, स्वयं अक्षरातीत पुरुष धरती में आने पर भी प्रेम से समर्पित होने वाले भी थे और उनके साथ ही द्वेष भाव रखने वाले भी थे। अपनी अपनी अंकुर माफक, अपनी अपनी दृष्टि माफक होते हैं। इसीलिए अच्छी विचार है, अच्छी भावना है कि सबके प्रति समान भाव रखे, मिलके चले, भावना अच्छी होनी चाहिए। अपनी तरफ से किसी के प्रति द्वेष, रीस, राग ये भावना नहीं होना चाहिए। परंतु सामने वाले अब किस तरह से क्या करते हैं, इसके पीछे हम पड़ने लगेंगे तो फिर साधक के लिए सबसे बाधक यही चीज होता है। तो ये संसार ऐसा ही है, अब क्या कर सकते हैं। लेकिन मैं ये इसीलिए जोड़ रहा हूँ कि आपको लगा होगा कहाँ से परमधाम की बात में, ये संसार द्वैतमय संसार को दिखा करके परमधाम के अद्वैत प्रेम समझाने के लिए धनी ने खेल दिखाया ना। तो मैं कह रहा था यहाँ संसार में तो ये सजातीय समूह जो होता है ना, इसी के बीच में ही ज्यादा द्वेष राग ये भाव रहता है। परंतु परमधाम में देखिए क्या कहा, पात पात को देख करके हंसता है, और फूल में कई पांखड़ियां हैं, उसमें नंगा है, वो नंगा को देख करके नंगा हंसता है, फूल को देख करके फूल हंसता है। देखिए तो 22 नंबर 23 नंबर ये चौपाई के भाव को हम देख रहे हैं। पात पात को देख के हंसत बेल संग बेल, शयन करे पंखी पंखी सो जानो दौड़ करसी अब केल, फूल फूल कई पाखड़ी तिन हर पाखड़ी कई नंग, नंग देख नंग हंसत फूल फूल के संग। ये परम धाम की अद्वैत प्रेम है। जब आत्मिक भाव में जब हम पहुंचेंगे तो हृदय उस अनुभव को, उस लज्जत को महसूस कर सकते हैं। आगे देखें, अपनी अपनी जात ले ठाड़े है सकल, करने खुशाल धनिये को करत है अति बल। अपनी अपनी जात ले, अपनी अपनी जाति, अपने अपने समूह, अपने अपने वर्ण को साथ में लेकर के, मतलब फूल फूल को साथ में लेकर के, पात पात को साथ में लेकर के, बेली बेली को साथ में लेकर के, वो फूल में जो पांखड़ी है वो पांखड़ी को साथ में लेकर के, उसमें जो नंग है वो नंग को साथ में लेकर के, सब अपनी अपनी जात ले ठाड़े है सकल। ठाड़े है मतलब एकदम तैनात है, उपस्थित है सब। कहाँ, किस लिए? करने खुशाल धनिये को। सबका मकसद क्या है, उद्देश्य क्या है?
धनी को खुशहाल करना, धनी को प्रसन्न करना। करने खुशहाल धनी को करता है अति बल, अपने तरफ से इतना अधिक बल, प्रयास, प्रयत्न करते हैं कि क्या करने से हम धनी को प्रसन्न कर सके। तो सब कोई उसी बात को चिंतन करते हैं और उसी के लिए ठाड़े शब्द आया ना, तो उसी के लिए सब तैनात रहते हैं। 25 नंबर को देखें। त्यों त्यों जोत बढ़त है, ज्यों ज्यों देखे नूर जमाल, नाचत हरखत हंसत देख धनी को खुशाल। देखिए, त्यों त्यों जोत बढ़त है, उतना उतना ही अंदर ज्योति मतलब प्रकाश, प्रकाश मतलब हृदय के अंदर एक आनंद उमंग बढ़ता है। ज्यों ज्यों देखे नूर जमाल, जितने जितने नूर जमाल अक्षरातीत धाम धनी देखते हैं, किसको? ये जितने भी जो, जो भी नाम ऊपर बताया, सब धनी को खुश करने के लिए, धनी को हंसाने के लिए, धनी को प्रसन्न करने के लिए सब तैनात हो रहे हैं ना। तो इन सब को ज्यों ज्यों देखे नूर जमाल, जितने जितने नूर जमाल अक्षरातीत धाम धनी उनको देखते हैं, त्यों त्यों जोत बढ़त, उनके अंदर उतना ही जोश, उतना ही प्रसन्नता, उतना ही हौसला और आनंद बढ़ता ही रहता है। फिर उसी जोश, उसी हर्ष के साथ में वो क्या करते हैं? नाचत, हरखत, हंसत। उनकी कला को देख करके धामधनी उनके प्रति प्रसन्न होते हैं, उनके ऊपर नजर सिंचन करते हैं और उसके बल से फिर और अधिक नाचते हैं, प्रसन्न होते हैं, हंसते हैं। देख धनी को खुशहाल, ये और अधिक हंसते हैं, नाचते हैं, हर्षित होते हैं, आनंदित होते हैं। क्यों? क्या देख करके? देख धनी को खुशहाल, धनी को खुशहाल देख करके, धनी को प्रसन्न देख करके ये और अधिक खुश आनंदित होते हैं और कई तरह से अपनी कला को प्रस्तुत करते हैं। करे खुशहाल धनिये को, होए आप खुशहाली हाल, ये शोभा इन मुख क्यों कहो, ये देखे सब मच्छराल। करे खुशहाल धनिये को, सब कोई धनी को खुशहाल प्रसन्न बनाते हैं। होए आप खुशहाली हाल। अब धनी को प्रसन्न बनाने के लिए पहले क्या होना चाहिए? स्वयं खुद पहले खुशहाल होना चाहिए ना। अब खुद ही निराश होकर के बैठे हैं तो वो सामने वाला को क्या खुश करेगा? तो धनी को खुशहाल करते हैं तो उससे पहले ये सब ये सब मतलब ऊपर जितने भी नाम बताए हैं, पात, बेली, पांखड़ी, नंग, जो भी ऊपर आया, वो धनी को खुशहाल करते हैं। होए आप खुशहाली हाल, पहले स्वयं आप खुशहाल हाल मस्ती में रहते हैं और फिर धनी को खुशहाल करते हैं। ये शोभा इन मुख क्यों कहूँ, इस शोभा को, इस आनंद को, इस मोक्ष शब्द में किस तरह से कहूँ, ये देखें सब मच्छराल। ये सब, ये देख करके सब मच्छराल शब्द का अर्थ है मस्ती, तो सब मस्त हो जाते हैं, आनंदित हो जाते हैं। इनके विभिन्न प्रकार की कला कौशलता, खुश आनंद, ये देख करके धनी प्रसन्न होते हैं और इनके कारण धनी प्रसन्न होने से ये और प्रसन्न होते हैं, तो आनंद तो बढ़ता ही बढ़ता जा रहा है। कई पशु पंखी जवेरन के, कई रंग विरंग कई विध, जानो के खेल पर सब खड़े, ये क्यों कही जाए सनंद। अब पशु पंखियों की बात बता रहे हैं, देखिए कई पशु पंखी जवेरन के, परमधाम के ये कई पशु पंखी, मानो कि जवेरन के मतलब जवेर का ही हो ये पशु पंखी भी, कई रंग विरंग कई विध, पशु पंखी देखिए कई रंगी बिरंगी कई प्रकार के हैं। जानो के खेल पर सब खड़े, मानो कि अपने खेल को दिखाने के लिए, अपनी कला को दिखाने के लिए सब खड़े मतलब बिल्कुल तैयार है, तैनात है। ये क्यों कही जाए सनंद, इन पशु पंखियों की ये सनंद प्रकार को, इनकी गति को मैं किस तरह से शब्द में वर्णन करूं। होत कछु पड़ताल पाँव से, बोले सब शोर अपनी बान, पशु पंखी देखे बोलते, सब आप अपनी तान। होता कछु पड़ताल पाँव से, अब देखिए ये पशु पंखी पाँव अपने पाँव को जमीन में रखते हैं ना, तो वहां से पड़ताल, पड़ताल मतलब वो पाँव जमीन में रखते समय आने वाले ध्वनि, उसका प्रतिध्वनि, वो पड़ताल होता है, पाँव के द्वारा आया हुआ ध्वनि का प्रतिध्वनि। बोले सब स्वर अपनी बान, और साथ में सब अपने अपने स्वर से, अपनी अपनी वाण यानी कि भाषा से बोलते हैं और धनी के गुण को गाते हैं। पशु पंखी देखे बोलते, तो ये पशु पंखी सब बोलते हुए दिखाई दे रहा है। सब आप अपनी तान, सब अपनी अपनी तान, अपनी अपनी आनंद मस्ती में है।
कछु थोड़े ही पड़ताल से धाम शब्द धमकार, बोले पशु पंखी वाणी नई नई, जुआ जुदी जुदी अनेक अपार। अब ऊपर ये 28 नंबर चौपाई के पहला चरण में होता कछु पड़ताल पाँव से ये शब्द आया ना, तो इसका अर्थ क्या बताया? इनके चरण जमीन में पड़ने से उसके द्वारा निकला हुआ आवाज यानी कि ध्वनि, तो उसी को और आगे कहा ये 29 नंबर में, कछु थोड़े ही पड़ताल से, वो चरण जमीन में रखते समय अथवा जमीन में पड़ते समय जो आवाज आता है उसमें से थोड़ा सा ही आवाज के द्वारा, कुछ ही आवाज के द्वारा धाम शब्द धमकार, पूरा परम धाम ही उस शब्द के द्वारा, थोड़े से ही आवाज, थोड़े से ही वो पड़ताल के आवाज के द्वारा धमकार मतलब पूरा गुंजयमान होता है। धमकार मतलब वो ध्वनि गुंजयमान होना, थोड़ी सी आवाज के द्वारा। तो चरण जमीन में पड़ने का थोड़ी सी आवाज के द्वारा ही जब सारा परम धाम ही गुंजयमान होता है, तो आगे देखिए, बोले पशु पंखी वाणी नई नई। पशु पंखी नए नए प्रकार से नए नए भाषा में कई तरह के शब्द वाणी को बोलते हैं, तो फिर वो कई तरह की भाषा में बोलते हुए जो वाणी, वो आवाज पूरा परमधाम में गुंजयमान हो रहा है। जबकि वो पड़ताल के आवाज ही सब तरफ धमक रहा है, तो फिर वो जब मुख से वाणी बोलते हैं नए नए प्रकार से, तो जुआ जुदी जुदी अनेक अपार, जुआ से अलग अलग प्रकार के अनेकों अपार शब्द बोलते हैं। जिमी चेतन, वन चेतन, पशु पंखी सुध बुध, थीर चर सभी चेतन, या की शोभा है कई विध। देखिए अब पशु पंखी ही नहीं, पशु पंखी तो अपनी मुखारविंद से धनी के गुण गाते हैं, लेकिन परमधाम की जमीन भी चैतन्य है। जिमी चेतन, वन, वन भी चैतन्य है, चेतन है, वन चेतन, पशु पंखी शुद्ध बुद्ध, पशु पंखी भी सब शुद्धि वाले, बुद्धि वाले, सुजान है। थीर चर सब चेतन, थीर स्थिर रहने वाले, जैसे पहाड़ पर्वत हो, महल मंदिर हो। और चर, चर मतलब चलायमान, जैसे पशु पंखी खूब खुशहालियाँ सखियाँ ये जो भी है चल चलायमान वाला, सबे चेतन है, सब कोई चेतन है। या की शोभा है कई विध, इन सब के कई प्रकार की शोभा है।
तो कहा थावर चेतन अपनी अपनी मिसल, ये अंतर आंखें खुले पाइए पर आत्म सुख नहीं चल। तो कहा थावर चेतन, सब कुछ चेतन होने के कारण ही थावर मतलब थावर किसे कहते हैं? स्थिर रहने वाले पेड़ पौधे वनस्पति, थावर मतलब पेड़ पौधे वनस्पति सब चेतन है। अपनी अपनी मिसल, अपनी अपनी ये मिसल मतलब अपनी अपनी प्रकार से सब चेतन रूप है। ये अंतर आंखें खुले पाइए, ये सारे चैतन्य स्वरूप को कब हम जान सकते हैं अथवा समझ सकते हैं? कहा अंतर आंखें खुले पाइए, तो अंतर आंख जब खुल जाए तो इसको प्राप्त कर सकते हैं, मतलब इसको जान सकते हैं। पर आत्म सुख नहीं चल, और अंतर आंख खुलने से परात्मा का नहीं चल यानी कि अखंड सुख को प्राप्त कर सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं। एक थंब कई चित्रामन, हार चित्रामन कई नकस, नकस नकस कई पाखड़ी, जो देखो सोई सरस। अब स्थावर यानी कि पेड़ पौधे ये भी चेतन कहा, तो साथ में वो परमधाम के महल मंदिरों में जितने भी थंब है, एक थंब कई चित्रामन, एक एक थंब में कई चित्रामन मतलब चित्रकारियां हैं। हर चित्रामन कई नकस, हर एक चित्रकारी में देखिए एक ही चित्रकारी में कई तरह के नक्शकारी है, तो हर चित्रकारी में कितने सारे नक्शकारी है। नकस नकस कई पांखड़ी, वो नक्शकारियों में कई प्रकार के पांखड़ी की शोभा बना हुआ है। जैसे फूल के पांखड़ी होते हैं ना, ऐसे पांखड़ी नक्शकारी वो नक्शा डिजाइन बना हुआ है। कहाँ? हर एक थंब में, उस चित्रकारी में। जो देखो सोई सरस, उनमें से जो मतलब जिसको जहां देखो देखिए सोई सरस, वही सरस मतलब सुंदर उत्तम आनंददायी ऐसा लगता है। तीन हार पाखड़ी कई कांगरी, हार कांगरी कई नंग, एक नंग को वर्णन ना हो वही, तो सारे थंब को क्यों कहूँ रंग। तो कितने बारीकी से वर्णन कर रहे हैं देखिए। तो एक थंब में चित्रामन कहा, और हर चित्रामन में नकस कहा, और हर नकस नकस में पाखड़ी कहा, और इन पाखड़ियों को देखे तो भी जिसको देखे वही सरस यानी कि वही सुंदर है। बत्तीस में यह भाव बताया। उसी से फिर तैंतीस में कहा तीन पाखड़ी कई कांगरी, वो नकसकारी में लगे हुए पाखड़ी है ना, तो हर पाखड़ी में कई कांगरियां हैं।
हार कांगरी कई नंग, फिर कांगरी में क्या है? कई नंग है। अब उन कई नंगों में से एक नंग को वर्णन ना हो वही, एक नंग का भी जब वर्णन नहीं हो सकता है तो सारे थंब को क्यों कहूँ रंग? तो संपूर्ण थंब का रंग मैं किस तरह से वर्णन करूं? तो ये बत्तीस नंबर और तैंतीस नंबर एक ही भाव वाला, एक ही प्रसंग में ये भाव समझना चाहिए। तो क्या क्या आया? थंब में चित्रकारी, चित्रकारी में नकस, नकस में पाखड़ी, पाखड़ी में कांगरी, कांगरी में नंग, उनमें से एक नंग का भी जब वर्णन नहीं हो सकता है तो फिर सारा थंब का रंग अथवा थंब की शोभा को मैं कैसे वर्णन करूं? ये है बत्तीस और तैंतीस का सार भाव। अब चौंतीस को देखें। मोर मैना मुरग बादर कई जुदी जुदी सब जुआन, नेक शब्द उठे भोम का बोले आप अपनी बान। मोर मैना मुरग ये सब पंखी है। और बादर, बादर तो शायद नाम सुनते सुनते आपको अति प्रिय लगने लगा होगा। गाती भी है, नाचती भी है, बाजा भी बजाते हैं और कई तरह की सेवा भी करते हैं। तो सब कोई वैसे परम धाम की अद्वैत है, लेकिन बादर के तो बहुत ही सुंदर कला कौशलता वर्णन किया, तो फिर यहाँ बादर का नाम आया। तो मोर मैना मुरग बादर कई जुदी जुदी सब जुआन, सब कोई अलग अलग प्रकार से सब अपनी अपनी भाषा से। तो जुआन आए तो आगे क्या, जुआन से, जुआ के द्वारा शब्द से धनी के गुण गाते हैं। तो जुआन शब्द आए तो क्या सिर्फ खाते ही है, ऐसा नहीं है ना जुआन के द्वारा। तो धनी के गुण गाते हैं। नेक शब्द उठे भोम का, तो ये परम धाम की भूमि में शब्द गुंजयमान होता है। बोले आप अपनी बाण, सब अपनी अपनी वाणी में अपनी अपनी भाषा में बोलते हैं, धनी के गुण गाते हैं। एक शब्द के उठते उठे शब्द अनेक, पशु पंखी जो चित्रामन के कई विध बोले विवेक। एक शब्द के उठते, एक शब्द, जैसे वो पशु पंखियों में से कोई भी एक जाति के पशु पंखी एक शब्द भी जब उच्चारण करते हैं ना, आवाज लगाते हैं ना, उठे शब्द अनेक, अब वो अनेकों शब्द वो प्रतिध्वनि के रूप में फैल जाता है, विस्तार हो जाता है।
पशु पंखी जो चित्रामन के, अब वो तो पशु पंखियों की शब्द की बातें हुई, तो उनके जो वजूद में जो चित्रकारियां हैं, नकशकारियां, वो वजूद की शोभा को देखिए। पशु पंखी जो चित्रामन के कई विधा बोले विवेक, ऐसे चित्रकारियों से शोभायमान पशु पंखी कई विधा कई प्रकार से बोले बोलते हैं विवेक, विवेक के साथ में अपनी कला के द्वारा ये कई प्रकार की वाणी बोलते हैं। कई जुदे जुदे रंगों पुतली, कई बने चित्रामन, कई विधा खेला जो खेल ही, मुखा मीठी वाण रोशन। अब परम धाम में देखिए पुतली जो है ना, वो भी अलग अलग रंगों के रंग में रंगे हुए हैं। कई जुदे जुदे रंगों पुतली, कई रंगों के अलग अलग रंगों की पुतलियां हैं। कई बने चित्रामन, उसमें से एक पुतली को देखिए, उसमें कई चित्रामन, कई चित्रकारियां बना हुआ है। कई विधा खेला जो खेल ही, वो पुतली भी कई तरह के खेल खेलते हैं। मुखा मीठी बाण रोशन, वो पुतली भी मुख से मीठी मधुर वाणी को रोशन मतलब प्रकाशित करते हैं, मतलब मधुर वाणी बोलते हैं। देखिए पुतली भी कैसे मधुर वाणी बोलते हैं, वो भी धनी के गुण को गाते हैं। सो भी खेला बोला सोर उठत, रंग रस होत रमन, शोभा सुंदरता इनकी कह ना सको मुख इन। सो भी वह भी पुतली का प्रसंग चल रहा है ना, वो भी खेल खेलते हैं, बोल बोलते हैं, शोर उठता, वो बोलते समय उनकी मधुर शोर उठता है, गुंजयमान होता है। रंग रस होता रमन, रमन मतलब खेल, वो खेल में आनंद मगन हो जाते हैं। रंग मतलब आनंद, रस मतलब वो प्रेम आनंद, रमन मतलब वो खेल में मगन हो जाते हैं। शोभा सुंदरता इनकी, इनकी मतलब किनकी, अब ऊपर के शब्द से कहे तो पुतली की, तो अन्य भी पशु पंखी जो भी है सब की, लेकिन ऊपर शब्द पुतली आकर के ये वर्णन हो रहा है, इसलिए शोभा सुंदरता इनकी कहे ना सको मुख इन, इन मुख मतलब ये प्रकृति के देह के मुख जुआन से शब्द से मैं उस शोभा सुंदरता को कह नहीं सकता हूँ। चित्रामन सारे चेतन सब लिए खड़े गुमान, जोत लरत है जोत सो कोई सके न काहू भान।
चित्रामन सारे चेतन, वो पुतली में कहिए या तो जितने भी पशु पंखी जानवरों के वजूद में बना हुआ चित्रकारियां हैं, वो चित्रकारी भी सब चेतन है। तो कहा ना परम धाम की हर एक वस्तु चेतन स्वरूप है, सब कुछ चेतन है तो वो चित्रकारी भी चेतन है। चित्रामन सारे चेतन, सब लिए खड़े गुमान। तो गुमान शब्द का अर्थ है यहाँ स्वाभिमान। अभिमान और स्वाभिमान में फर्क होता है यहाँ। स्वाभिमान तो ये गुमान, तो सब अपने अपने स्वाभिमान में खड़े हैं। जोत लरत कई जोत सो, अब एक की ज्योति के साथ दूसरी ज्योति कई तरह से लड़ रहे हैं, जंग कर रहा है। कोई सके न काहू भान, कोई किसी को हटा नहीं सकते हैं, हरा नहीं सकते हैं। सब अपने अपने बल, अपने अपने क्षमता, अपने अपने ताकत माफक लड़ रहे हैं। कोई किसी के सामने में पीछे नहीं हटते हैं। कोई सके न काहू भान। करे जोत लड़ाई जोत सो, तेज तेज के संग, किरण किरण सो लरत है, आठों जाम अभंग। देखिए तो पहले पात को देख करके पात हंसते, फूल को देख करके फूल हंसते कहा। तो फिर अगर प्रेम भरी जंग भी करना हो ना, तो एक आपस में ही लड़ते हैं, जंग करते हैं। तो कहा यहाँ करे जोता लड़ाई जोत सो, ज्योति ज्योति के साथ में लड़ रहा है, तेज तेज के संग, तेज तेज के साथ ही जंग कर रहा है, युद्ध कर रहा है। फिर कहते हैं किरण किरण सो लड़ता है, किरण किरण के साथ ही लड़ रहा है। आठों जाम अभंग, कितने समय तक लड़ते हैं, जंग करते हैं? आठों जाम। आठों जाम मतलब आठ प्रहर ही अभंग रूप से ये लड़ते हैं, जंग करते रहते हैं, क्रीड़ा करते रहते हैं। नूर नूर जहूर सो करत सफ जंग दोए, एक दुजे के सन्मुख ठेल न सके कोए। नूर नूर जहूर सो मतलब नूर और नूर, ये नूर नूर अपने प्रकाश के साथ में आपस में लड़ रहे हैं। करत सफगंज दोए, सफगंज मतलब संग्राम, युद्ध। तो करत सफगंज दोए, दोए मतलब कौन? नूर और नूर। अब ऊपर से देखेंगे तो जोत और जोत, तेज और तेज, किरण और किरण, ये सब दोए सफगंज युद्ध करते हैं। एक दूजे के सन्मुख, एक आपस के सन्मुख सामुन्य में ठेल न सके कोई, कोई एक आपस को एक दूसरे को ठेल नहीं सकते, मतलब हरा नहीं सकते हैं, इतना ताकतदार है सब अपने आप में।
जंग करत अंगों अंगे, साथ नंग के नंग, रंग सो रंग लड़त है, तरंग संग तरंग। और वो दोए आया ना ऊपर चालीस के दूसरे चरण में, वो दोए में नीचे भी और आ रहा है, क्या क्या दोए है देखिए। तो क्या कहा, जंग करत अंगों अंगे, अंग अंग से, सब ये चेतन स्वरूप है तो अपना अपना अंग है, सब अंग अंग से जंग करते हैं। कौन कौन? साथ नंग के नंग, नंग के साथ में नंग ही युद्ध करता है, जंग करता है। रंग सो रंग लड़त है, रंग के साथ में रंग ही लड़ते हैं। तरंग संग तरंग, और तरंग के साथ में तरंग ही लड़ते हैं। एक रंग को नंग कहा वही, तामे कई रंग उठत, ताको एक रंग कहो न जावही, आगे कहा कहो विध इत। अब एक रंग में कितने सारी नंग है अथवा एक नंग में कितने सारी रंग है, कहा वही, तामे कई रंग उठत, और एक एक रंग में कई रंग उठते हैं। ताको एक रंग कहो न जावही, वो एक नंग के अनंत रंगों में से एक रंग को भी शब्द में कहा नहीं जा सकता है। आगे कहा कहूँ विध इन, तो ये सारा नंग की विध सबको मैं किस तरह से किस प्रकार से कहूँ बताऊँ। जीता देखो तिता सूर में, एक दुजे थे अधिक दिखाए, कई ऊपर तले कई बीच में, या को जुध न समाए। जीत देखो तित सूर में, सूर में मतलब सुरवीर बहादुर ताकतदार है ना सूर में, सुरवीर सब अपने अपने बल में क्षमता में सक्षम है। जीता देखो तीता शूर में, जहां देखो वहां ही सब सुरवीर शक्तिशाली बहादुर सब ऐसे हैं। एक दूजे थे अधिक देखा है, एक से दूसरा वही सुर में यानी कि श्रेष्ठ ताकतदार दिखाई देता है, फिर उससे दूसरा देखा तो उससे और वो शक्तिशाली ताकतदार ऐसे दिखाई देता है। कई ऊपर तले कई बीच में, अब ऊपर देखिए तले देखिए बीच में देखिए, सब तरफ या को युद्ध न समाता, इसके युद्ध युद्ध जो है ना नहीं समाता है, मतलब इतना जोरदार जंग हो रहा है वहां पर नहीं समाता है। अब नूर किरण तेज जोत ये सब आया तो ये सब वहां पर नहीं समा रहा है। तेज जोत उधोत आकाशलो, किरण न काहू अटकाए, देख देख जंग निर्णय कियो, कोई पीछा न पाओ फिराए।
तेज, ज्योत, उद्योत, ये तेज, ज्योत, उद्योत सब ये प्रकाश का ही अलग अलग रूप है अलग अलग स्वरूप है। आकाश लो, ये कहाँ तक गया है? तेज, ज्योत अथवा उद्योत प्रकाश, आकाश लो, आसमान तक। किरण न काहू अटकत, और किरण वो भी आकाश तक गया है, कोई कहीं अटकने वाला नहीं है, एकदम अपनी अपनी प्रकाश को लेकर के आसमान तक चला गया है। देखा देखा जंग निर्णय कियो। अब प्राणनाथ जी कहते हैं तेज तेज के बीच की जंग, जोत जोत बीच की जंग, उद्योत उद्योत यानी कि प्रकाश प्रकाश के बीच की जंग, किरण किरण बीच की जंग, ये सब को देख देख करके, इन सब की जंग को देख देख करके निर्णय कियो। मैंने ये निर्णय कर लिया कि क्या निर्णय कर लिया? कोई पीछा न पाँव फिराए, एक कदम कोई पाँव पीछे फिराने वाला नहीं है। तो फिर किसकी जीत होगी, किसके हार होगी यहाँ पर? तो देखिए, तो निर्णय ही हो गया। निर्णय का मतलब तो अब तो खेल खत्म हो गया ना। देखिए ना तीसरे चरण में क्या कहा, देखा देखा जंग, इन सब की जंगों को, युद्ध को देख देख करके निर्णय कियो, ये निर्णय किया गया कि कोई पीछा न पाँव फिराए, कोई भी पीछे पाँव फिराने वाला नहीं है, मतलब कोई भी हारने वाला नहीं है। तो अब सबका जीत ही जीत है, तो क्या करेंगे? तो यहाँ वैसे जीत और हार के लिए, किसी को नीचा दिखाने के लिए, खुद बड़ा होने के लिए, इसलिए जंग नहीं करते हैं ना। वो तो अद्वैत है, आनंद के लिए, प्रेम के लिए और धनी को प्रसन्न करने के लिए सब अपनी अपनी कला कौशलता को दिखाते हैं, इसीलिए कोई पीछे हटने वाले नहीं है। तो ऐसा है, तो निर्णय हो गया अब, ठीक है। चलते हलते धाम में सबे होता चलवन, कई कोट जुआ इत क्या कहे, कई विध थंब दिवालन। चलते हलते धाम में, अब चलते हिलते डुलते मतलब हलचल करते, हलते चलते मतलब हलचल करते धाम में, सबे होता चलवन, सब चलायमान है, तो सब चैतन्य स्वरूप है ना, इसलिए कोई भी एक जगह में रुकने वाला नहीं है, स्थिर रहने वाला नहीं है, वो सब कोई चलायमान है। सबे होता चलवन, कई कोट जुआ इत क्या कहे। अब इस शोभा को, इस आनंद को, ये जो भी वर्णन हो रहा है, ये सब एक जुआ की बात क्या करें, कई कोट जुआ, कई करोड़ों जुआ के द्वारा वर्णन करना चाहे तो भी इत क्या करे या कैसे वर्णन हो सकता है। कई विध थंब दीवालन, कई प्रकार के थंब है, दीवालों की शोभा है, वो सब चेतन है, सब चलायमान है। तो करोड़ों जुआ के द्वारा भी इसको मैं किस तरह से वर्णन करूं। एक स्वरूप के नख की शोभा वर्णी न जाए, देख देख के देखिए तो नयन क्यों ये न त्रपताए। अब परमधाम की संपूर्ण शोभा, सुंदरता और स्वरूप की अगर वर्णन करने की बात तो दूर की बात है। एक स्वरूप के नख की, कोई भी एक स्वरूप को लीजिए और उनके एक नख को लीजिए, शोभा वर्णी न जाए, उस नख की शोभा को भी वर्णन नहीं किया जा सकता है। देख देख के देखिए, अब वर्णन नहीं किया जा सकता है तो क्या करना है, बस देखते रहिए, उसी में डूबे रहिए। तो देख देख के देखिए, देखते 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 ही रहिए, कब तक देखते रहेंगे? जितना भी देखिए तो नयना क्यों ये न त्रपताए, नयन यानी कि आंखा में कभी भी तृप्तिपन नहीं आती है। नयना क्यों ये न त्रपताए। तो सारे स्वरूप की क्यों कहूँ और क्यों कहूँ इनों के खेल, वन बेली पशु पंखी माहे करे रंग रस केल। तो कहा एक स्वरूप के एक नख की शोभा जब वर्णन नहीं हो सकता है, छियालीस नंबर चौपाई के पहला और दूसरा चरण से सड़चालीस नंबर में आना है, नहीं हो सकता है, तो सारे स्वरूप की क्यों कहो, सर्वांग स्वरूप सारे स्वरूप की शोभा को मैं किस तरह से वर्णन करूं। और क्यों कहूं इनों के खेल, जब स्वरूप का ही वर्णन नहीं हो सकता है तो फिर इनकी खेल, इनकी कला, उसको मैं किस तरह से वर्णन करूं। वन बेली पशु पंखी ये सबको देखिए, माहे करे रंग रस केल, ये परमधाम में सब कोई वन अपने हिसाब से, बेली अपने हिसाब से, पशु पंखी सब अपने अपने हिसाब से करे कर रहा है क्या, रंग रस केल, आनंद भरी प्रेममय केल मतलब खेल, क्रीड़ा लीला कर रहे हैं। तो उस क्रीड़ा उस खेल को मैं किस तरह से वर्णन करूं।
जात न कही एक स्वरूप की, अति शोभा सुंदर मुख, तेज जोत रंग क्यों कहूँ, ये तो साक्षातों के सुख। अब जैसे ऊपर पशु पंखी का नाम आया, फिर वन बेली का नाम आया, है ना, तो उनमें से जात न कही एक स्वरूप की, कोई भी स्वरूप को लीजिए, उनमें से एक जाति को भी नहीं बताया जा सकता है। किन की जाति? चाहे वन की जाति हो, चाहे पशु की जाति हो, चाहे पंखी की जाति हो, चाहे वो वन की बेली की जाति हो, जात न कही एक स्वरूप की, एक स्वरूप का भी जाति कहा नहीं जा सकता है। अति शोभा सुंदर मुख। अब इनकी मुखारविंद को देखिए, पशु पंखियों को देखिए तो इनके मुखारविंद इतना सुंदर है, शोभायुक्त है। तेज जोत रंग क्यों कहूँ, और इनसे निकले हुए तेज जोत और उसमें अलग-अलग तरह के रंग, उसको मैं किस तरह से कहूँ। ये तो साक्षातों के सुख, ये तो मतलब ये जो भी शोभा वर्णन कर रहे हैं साक्षातों के सुख, साक्षातों मतलब प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष सुख का स्वरूप है ये। परम धाम में प्रत्यक्ष रूप में सुख अनुभव करने वाले साक्षात स्वरूप है। तो ये साक्षात स्वरूप को मैं किस तरह से वर्णन करूं। शोभा जाए ना कहीं वृक्ष पात की, तो क्यों कहूं फल फूल बास, क्यों होए वर्णन सारे वृक्ष को, ये तो सुख साथ को उल्लास। शोभा जाए न कहीं वृक्ष पात की, परमधाम की एक वृक्ष की शोभा कहना चाहे तो वृक्ष की तो बात ही छोड़िए, वो वृक्ष के एक पात की शोभा भी कहा नहीं जा सकता है। शोभा जाए ना कहीं वृक्ष पात की, तो क्यों कहूँ फल फूल बास। जब एक पात की शोभा को शब्द में वर्णन करना संभव नहीं है, तो फिर उस वृक्ष के फल और फूल, फिर उसकी वासना, वास मतलब वासना, सुगंध, एक पात की शोभा वर्णन नहीं हो सकता है तो फिर फल फूल और वासना, उसकी सुगंध की शोभा को मैं किस तरह से वर्णन करूं। क्यों होए वर्णन सारे वृक्ष को, जब एक पात का वर्णन नहीं हो सकता है, एक फल एक फूल उसकी सुगंध वासना का जब वर्णन नहीं हो सकता है, तो फिर सारा वृक्ष की शोभा को मैं किस तरह से वर्णन करूं। क्यों होए वर्णन सारे वृक्ष को, ये तो सुख साथ को उल्लास, ये तो साथ को उल्लास आनंद प्रदान करने वाले। तो परमधाम के सखियां इन्हीं वनों में खेल करके आनंदित होते हैं ना। तो साथ को उल्लास, उल्लास मतलब आनंदित, हर्षित कराने वाले, ये सब वन है, वृक्ष है। तो इसके सुख को मैं किस तरह से वर्णन करूं? जो एता भी कहा न जावही, तो क्यों कहूं थंब चित्रामन। पर आत्म हमारियां ये तिनके सुख आराम। जब एक वृक्ष की शोभा भी वर्णन नहीं हो सकता है, जो एता भी कहा न जावही, एता भी कहा न जावही मतलब इतना भी वर्णन नहीं हो सकता है, तो कितना ऊपर कहा ना, एक वृक्ष की पात, फल, फूल, बास मतलब सुगंध, तो फिर एक वृक्ष का वर्णन कैसे होंगे? तो ये सबको मिला करके जो जबकि एता भी इतना भी कहा न जावही, कहा नहीं जा सकता है, वर्णन नहीं हो सकता है, तो क्यों कहूँ थंब चित्रामन। वहाँ के थंबों में बना हुआ चित्रकारियों की शोभा को मैं किस तरह से वर्णन करूं? पर आत्मा हमारियां, हमारा परात्मा परम धाम में जो है ना, ये तीन के सुख आराम, वो परात्मा को यानी कि परम धाम में हम आत्माओं को सुख आराम देने वाले हैं ये सारा। तो बार बार कहा ना, परम धाम की जितनी भी सामग्रियां हैं, पशु पंखी हो या जानवर हो अथवा अन्य भी जो भी है, ये सब क्या है? हक के खेलने का ठौर, एक शब्द ये आया है, और दूसरा शब्द हक के अथवा खावंद के खिलौने। जितने भी स्थान है वो खेलने का ठौर है, और जितने भी स्वरूप है वो सब खावंद के खिलौने हैं। तो ठौर हो या खिलौने हो, सब आनंद प्रदान करने वाले हैं। तो फिर मैं इसको किस तरह से वर्णन करूं? तो कहा पर आत्मा हमारियां ये तिन के सुख आराम। एका थंब की यह विध कही, ऐसे कई थंब दिवाले द्वार, फेर देखो एक भोम को तो अत्यंत बड़ो विस्तार। एक थंब की यह विध कही, एक थंब का प्रकार कहा ये तो, वो थंब में बना हुआ चित्रकारियां हैं वो भी कहा नहीं जा सकता है। तो ये भी परम धाम में हमें सुख आनंद प्रदान करने वाले हैं। तो एक थंब का प्रकार बताइए। ऐसे कई थंब, दीवालें, द्वार, अब परम धाम में देखिए सब तरफ ऐसे कितने थंब है, कितने दीवार है, कितने द्वार है, हिसाब में आता है। तो ऐसे कई थंब दीवालें द्वार। फिर देखो एक भौम को, एक भौम को, सारा भौम की सब तरफ की शोभा को फेर करके देखिए, सब तरफ गिरदवाए में घूम करके ये शोभा को देखिए तो अत्यंत बड़ो विस्तार, सब तरफ अत्यंत ही बड़ो विस्तार, बहुत ही विस्तार है, ये कोई शुमार में नहीं आ सकता है। पार नहीं थंबन को, नहीं दीवालों पार, ना कछु पार सीढ़ियन को, ना पार कमाड़ी द्वार। तो एक भौम के सब तरफ फिर करके देखिए, वहां पर क्या क्या है, थंब है, दीवाल है, कहीं तो सीढ़ी है, कहीं किवाड़ है, द्वार दरवाजा है, ये किसी का भी पारवार नहीं है। तो कहा पार नहीं थंब न को, थंब का भी पार नहीं है। नहीं दीवालों पार, न तो कोई दीवालों का ही पार है। ना कछु पार सीढ़ियन को, न तो सीढ़ियों का ही पारवार हो सकता है। ना पार कमाड़ी द्वार, न तो दरवाजा के पारवार है, न तो दरवाजा के कमाड़ी मतलब किवाड़ का ही पारवार है। नवों भौम का तुम साथ जी, कर देखो आत्म विचार, क्यों आवे जुआ इन अकले, ये जो अपार ही अपार। एक भौम की शोभा ही नहीं, रंगमहल के नवों भौमों की शोभा को दर्शन करिए, चिंतन करिए। नवों भौम का तुम साथ जी, हे सुंदर साथ जी, हे आत्माओं, नवों भौमों का, रंगमहल के नवों भौमों के ये शोभा को, यहाँ की सुख को, आनंद को कर देखो आत्म विचार, अंतर आत्मा से विचार करके देखिए। क्यों आवे जुआ इन अकले, ये सारी शोभा इस देह के अक्कल में और इस देह के जुआ में यानी कि शब्द में क्यों आवे, कैसे आ सकता है? ये जो अपार ही अपार, ये जहां देखे वहां अपार ही अपार शोभा सुंदरता है। इसलिए ये इस अक्कल के अथवा इस जुआ के द्वारा वर्णन करना संभव नहीं है, ये शब्द में आने वाला नहीं है। तो इस तरह से ये तिरपन नंबर चौपाई तक हुआ। अब आगे तो ऐसे ही सारी शोभा वर्णन करते जाएंगे प्राणनाथ जी। तो आगे के चौपाइयों के ऊपर हम अगले सत्र में चिंतन करेंगे। तो प्रसंग तो एक ही भाव से जा रहा है, परंतु समय को भी देखते हुए तिरपन नंबर चौपाई को दोहरा करके अभी विश्राम करते हैं।
नवो भोम का तुम साथ जी,
नवों भोम का तुम साथ जी।
कर देखो आत्म विचार।
कर देखो आत्म विचार।
क्यों आवे जुआ इन अकले,
क्यों आवे जुआई ना कले।
ए जो अपारै अपार।
ए जो अपारे अपार।
ए जो अपारै अपार।
ए जो अपारे अपार।
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम।